नमस्कार, मैं प्रज्ञा धराधर तीस खबरों में आपका स्वागत है। चले जानते हैं देश प्रदेश के अब तक के प्रमुख खबरों को। थोक और खुदरा बाजारों में रसोई के मुख्य खाद्य पदार्थों की गिरती कीमत के बीच सहकारी समितियां एनसीसीएफ और नाफेड 20 अगस्त से 40 रुपए प्रति किलोग्राम की कम दर पर टमाटर बेचना शुरू कर देंगे। एक आधिकारिक बयान में शुक्रवार को कहा गया कि अंतिम बार खुदरा कीमत में संशोधन 15 अगस्त को 50 रुपए प्रति किलोग्राम किया गया था, जो अब 20 अगस्त से घटकर 40 रुपए प्रति किलोग्राम हो जाएगा। आपको बता दें कि अब तक दोनों एजेंसियों द्वारा 15 लाख किलोग्राम से अधिक टमाटर खरीदे गए हैं और देश के प्रमुख उपभोग केंद्रों में खुदरा उपभोक्ताओं को बेचे जा रहे हैं। भविष्य की स्वास्थ्य आपदाओं से लड़ने के लिए जी बीस देशों ने कागजों पर अपनी स्वीकृति दे दी है। हालांकि वैश्विक स्तर पर इसका प्रारूप कैसा होगा, इसकी जिम्मेदारी विश्व स्वास्थ्य संगठन को सौंपी गई है, जो अगले साल मई 2024 में इस महामारी समझौता को विश्व स्वास्थ्य सभा में प्रस्तुत करेगा। अमेरिका के स्वास्थ्य मंत्री जेवियर बेसरा का कहना है कि भारत अब पहले जैसा नहीं है। बीते कुछ दशक में भारत ने अपनी क्षमताओं का काफी तेजी से विस्तार किया है। अब समय आ गया है जब भारत स्वास्थ्य के क्षेत्र में दुनिया की लीडरशिप हासिल करे। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स को लेकर एलन मस्क आए दिन विवादों में रहते हैं। एक्स के सीईओ ने अब एक नया प्लान किया है। मस्क ने शुक्रवार को अपने व्यापारिक योजना की घोषणा की, जिसमें उन्होंने कहा कि एक्स से ब्लॉकिंग सुविधा को हटाने के लिए काम कर रहे हैं। एक्स प्रमुख मस्क ने शुक्रवार को अपने एक प्रशंसक द्वारा पूछे गए एक सवाल का जवाब दिया। इस दौरान उन्होंने कहा कि डीएम को छोड़कर ब्लॉक की सुविधा को जल्द हटाया जाएगा। कुछ लोग इसे ट्विटर पर खुलकर और बोलने को बढ़ावा देने के साधन के रूप में देखते हैं, जबकि अन्य चिंता व्यक्त करते हैं और कहते हैं कि यह असुरक्षित वातावरण को बढ़ावा दे सकता है। प्रधानमंत्री Narendra modi 15वें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन में शामिल होने के लिए 22 से 24 अगस्त तक दक्षिण अफ्रीका के जोहान्सबर्ग में रहेंगे और अपने चार दिवसीय विदेश यात्रा पर 25 अगस्त को ग्रीस जाएंगे। पीएम मोदी दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति माटामेला सिरिल रामफोसा के निमंत्रण पर 15वें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन में भाग लेंगे। यहां चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग से उनकी मुलाकात तय मानी जा रही है। इसके बाद मोदी ग्रीस के पीएम किरियोकोस मित्सोटाकिस के निमंत्रण पर वहां जाएंगे। 40 साल बाद किसी भारतीय प्रधानमंत्री का ग्रीस दौरा हो रहा है। 2019 के बाद यह पहला व्यक्तिगत ब्रिक्स शिखर सम्मेलन होगा। corona महामारी के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन बी ए दो दशमलव आठ छह को लेकर विश्व स्वास्थ्य संगठन ने चिंता जताई है। corona के बाकी दूसरे वेरिएंट से ज्यादा म्यूट है। डब्ल्यू एच ओ ने शुक्रवार को कहा कि वे इस समय तीन वेरिएंट्स ऑफ इंटरेस्ट और सात वेरिएंट्स को निगरानी में ट्रैक कर रहे हैं। डब्ल्यू एच ओ ने एक्स में कहा, कोविड उन्नीस की बेहतर सर्विलांस, सीक्वेंस और रिपोर्टिंग का विश्व स्वास्थ्य संगठन आह्वान करता रहता है और यह वायरस लगातार फैल और विकसित हो रहा है। राजस्थान के कोटा जिले में डॉक्टर इंजीनियर बनने का सपना लेकर आए इक्कीस बच्चों ने आठ महीने में खुद की जान ले ली। इस पर सीएम अशोक गहलोत ने कोटा में चिंता व्यक्त की है। इस दौरान उन्होंने कोचिंग संचालकों को फटकार भी लगाई। सीएम ने अधिकारियों को इन्हें रोकने के लिए सुझाव देने के लिए एक कमेटी बनाने का आदेश दिया है। गहलोत ने कहा कि कमेटी में कोचिंग संस्थानों के प्रतिनिधि, माता पिता और डॉक्टर समेत सभी हितधारक शामिल होंगे। यहाँ पंद्रह दिनों में अपनी रिपोर्ट सौंपेंगी। कोचिंग हब कोटा में आईआईटी और नीट उम्मीदवारों के बीच अपनी जान लेने के मामलों पर एक समीक्षा बैठक में बोलते हुए सीएम गहलोत ने कक्षा नौ और दसवीं में पढ़ने वाले छात्रों पर पड़ने वाले बोझ का जिक्र किया।
केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव ने बेंगलुरु में हुई जी बीस की डिजिटल इनोवेशन अलायंस बैठक को संबोधित करते हुए कहा कि पिछले एक दशक में भारत के उद्यमशीलता परिदृश्य में काफी बड़ा बदलाव आया है। बता दें कि भारत जी बीस की अध्यक्षता कर रहा है, जिसके तहत कई मुद्दों पर अलग अलग शहरों में बैठकों का आयोजन किया जा रहा। देश में एक दशक पहले 500 स्टार्टअप थे, जिनकी संख्या बढ़कर एक लाख हो गई है और 108 स्टार्टअप यूनिकॉर्न बन चुके हैं। हमारे देश में डेवलपमेंट और इनोवेशन की भावना है, जिससे नए सॉल्यूशन मिलते हैं। प्रवर्तन निदेशालय ने झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को दूसरा समन भेजा है। ईडी ने सोरेन को 24 अगस्त को रांची जोनल ऑफिस में पूछताछ के लिए पेश होने को कहा है। सूत्रों से शनिवार को मिली जानकारी के अनुसार ईडी के अधिकारी मुख्यमंत्री सोरेन से उनके और उनके परिवार की संपत्तियों के बारे में भी पूछताछ करेंगे। इससे पहले 8 अगस्त को भी ईडी ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को समन भेजकर चौदह अगस्त को उपस्थित होने को कहा था, लेकिन वो ईडी के समक्ष पेश नहीं हुए थे। उन्होंने ईडी को पत्र लिखकर कहा था कि समन वापस ले, मैं कानूनी सलाह ले रहा हूँ। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन की नजर चंद्रमा के बाद अब सौरमंडल के सबसे गर्म और सबसे बड़े सदस्य सूर्य की सबसे चुनौतीपूर्ण सतह पर उतरने पर है। अंतरिक्ष एजेंसी सूर्य का अध्ययन करने के लिए आदित्य एल एक सौर अन्वेषण मिशन के प्रक्षेपण की तैयारी कर रहे हैं। आदित्य एल एक मिशन को इसरो पीएसएलवी रॉकेट द्वारा सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र एसएचएआर श्रीहरिकोटा से प्रक्षेपित किया जाएगा। इसके बाद कक्षा को और अधिक अंडाकार बनाया जाएगा और बाद में अंतरिक्ष यान को ऑन बोर्ड प्रणोदन का उपयोग करके लैग्रेंज बिंदु एल एक की ओर प्रक्षेपित किया जाएगा। पत्रकार हत्याकांड मामले को लेकर पुलिस के द्वारा चार लोगों की गिरफ्तारी की गई है। बता दें कि मिली जानकारी के अनुसार पुलिस के द्वारा देर रात छापेमारी कर चार आरोपी को गिरफ्तार किया गया है। मालूम हो कि इन लोगों ने पत्रकार को गोली मारी थी। इस पर जेडीयू नेता नीरज कुमार ने कहा कि 24 घंटे के अंदर पुलिस ने आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। मृतक के परिजनों द्वारा संदिग्ध के नाम बताने के बाद जेल तक में छापेमारी की गई। हम विपक्ष से उम्मीद करते हैं कि आपराधिक घटना की आलोचना करिए, लेकिन सरकार द्वारा की गई कार्रवाई के बारे में भी चर्चा करें। प्रधानमंत्री Narendra modi ने जनधन खातों की संख्या 50 करोड़ के पार पहुंचाने को एक अहम पड़ाव करार दिया और इस उपलब्धि की सराहना की। प्रधानमंत्री ने शनिवार को सोशल मीडिया मंच एक्स पर लिखा, यह देखकर खुशी हुई कि इनमें से आधे से अधिक खाते महिलाओं के हैं। केंद्रीय वित्त मंत्रालय ने शुक्रवार को कहा था कि देश में जनधन खातों की कुल संख्या 50 करोड़ के आंकड़ों को पार कर गई है, जिनमें से छप्पन फीसदी खाते महिलाएं के हैं। भारतीय रिजर्व बैंक ने बैंकों और गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियों से फ्लोटिंग रेट लोन लेने वालों को निश्चित दर पर ब्याज दरों का विकल्प देने को कहा है। इसके अलावा केंद्रीय बैंक ने बैंकों और एनबीएफसी से फ्लोटिंग रेट लोन लेने वालों को ईएमआई बढ़ाने या इसकी अवधि के दौरान किसी भी समय पूरी राशि या उसके एक हिस्से का पूर्व भुगतान करने का विकल्प देने को भी कहा है। नियम को लागू करने के लिए केंद्रीय बैंक ने बैंकों और एनबीएफसी को मौजूदा और नए ऋण उधारकर्ताओं तक इन विकल्पों का विस्तार करने के लिए इकतीस दिसंबर दो हज़ार तेईस तक का समय दिया है। इंग्लैंड ने श्रीलंका के खिलाफ खेली जाने वाली वनडे और टी सीरीज के लिए अपनी महिला टीम का ऐलान कर दिया है। इस टीम ने सेलेक्टर्स ने माहिका गौड़ को मौका दिया है, जिन्होंने इंग्लैंड की घरेलू क्रिकेट में शानदार प्रदर्शन कर सभी को प्रभावित किया है। माहिका बाएं हाथ की तेज गेंदबाज है और अपनी स्विंग गेंदबाजी के लिए जानी जाती है। महज सत्रह साल की ये गेंदबाज बारह साल की उम्र में टी डेब्यू कर चुकी है। उन्होंने हालांकि ये डेब्यू इंग्लैंड के लिए नहीं किया था, बल्कि यूएई के लिए किया था, लेकिन अब वह इंग्लैंड की टीम से खेलती नजर आएंगी।
प्रधानमंत्री Narendra modi ने शनिवार को कहा कि भारत का डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर वैश्विक चुनौतियों का सामना करने के लिए स्केलेबल, सुरक्षित और समावेशी समाधान प्रदान करता है। उन्होंने बेंगलुरु में आयोजित जी बीस डिजिटल अर्थव्यवस्था मंत्रियों की बैठक को भेजे गए वीडियो संदेश में यह बात कही। उन्होंने विज्ञान, प्रौद्योगिकी और उद्यमिता की भावना के गढ़ बेंगलुरु शहर में अतिथियों का स्वागत किया और कहा कि डिजिटल अर्थव्यवस्था पर चर्चा करने के लिए इससे बेहतर कोई जगह नहीं हो सकती। प्रधानमंत्री ने पिछले नौ वर्षों में भारत में हुए अभूतपूर्व डिजिटल परिवर्तन के लिए दो हज़ार पंद्रह में डिजिटल इंडिया पहल की शुरुआत को श्रेय दिया। मूडीज इन्वेस्टर सर्विस ने शुक्रवार को जारी अपनी रिपोर्ट में इंडियन इकोनॉमी पर भरोसा कायम रखते हुए भारत की रेटिंग और आउटलुक को यथावत रखा है। मूडीज के मुताबिक भारतीय इकोनॉमी इसी रफ्तार से आगे बढ़ती रहेगी। इसके साथ ही रेटिंग एजेंसी ने लॉन्ग टर्म में भारत की घरेलू और विदेशी करेंसी की रेटिंग के साथ साथ घरेलू करेंसी में सीनियर अनसिक्योर्ड रेटिंग को बी ए ए तीन पर बनाए रखा है। इसके अलावा भारत की short term local currency rating को भी पी तीन पर स्थिर रखा गया है। कांग्रेस नेता और वायनाड सांसद राहुल गांधी लद्दाख दौरे पर हैं। आज सुबह वह राइडर लुक में दिखे और पैंगोंग त्सो लेक के लिए रवाना हुए। उनके इस एडवेंचर के कुछ वीडियो सामने आए हैं, जिसमें राहुल खुद बाइक राइड करते हुए नजर आ रहे हैं। पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की जयंती 20 अगस्त को है। कांग्रेस सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक राहुल गांधी अपने पिता की जयंती पैंगोंग त्सो लेक पर ही मनाएंगे। अनुच्छेद तीन सौ सत्तर और पैंतीस ए समाप्त होने और जम्मू कश्मीर से अलग होकर नया केंद्र शासित प्रदेश बनने के बाद राहुल की यह पहली लद्दाख यात्रा है। केंद्रीय कर्मचारियों को मिलने वाले आवश्यक यात्रा रियायत यानी एलटीसी के नियमों में बदलाव हुआ है, जिसके तहत कर्मचारियों को आवश्यकता यात्रा रियायत के उद्देश्य से रेल में खाने के शुल्क की भरपाई की अनुमति होगी। अगर एलटीसी के तहत हवाई टिकट बुक किया जाता है तो और इसे किसी वजह से रद्द करना पड़ता है तो ऐसे में एयरलाइंस एजेंट या प्लेटफॉर्म की तरफ से लगाया गया रद्द करने का शुल्क भी कर्मचारी को दिया जाएगा। जो सरकारी कर्मचारी हवाई यात्रा के हकदार नहीं है उनके लिए सबसे छोटे रूट के लिए बस या ट्रेन किराया मान्य होगा। यहाँ टिकट रद्द करने पर लगने वाला शुल्क कर्मचारी के द्वारा वहन किया जाएगा। शेयर बाजार में बोनस शेयर पर दांव लगाने वाले निवेशकों के लिए गुड न्यूज है। यूएस बायोटेक एलटीडी ने बोनस शेयर का ऐलान किया है। कंपनी योग्य निवेशकों को एक शेयर पर एक शेयर बोनस के तौर पर दे रही है। निवेशकों के नजरिए से अच्छी बात यह है कि कंपनी की तरफ से तय रिकॉर्ड डेट इसी महीने में है। शुक्रवार को कंपनी के शेयरों की कीमतों में बारह प्रतिशत से अधिक की तेजी देखने को मिली है। गूगल का वीडियो स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म यूट्यूब दुनिया भर में फेमस हो चुका है। इस बीच कंपनी यूट्यूब में शॉर्ट्स क्रिएटर्स के लिए क्वेश्चन एंड आंसर स्टिकर जोड़ने वाली है। इसकी मदद से क्रिएटर्स लोगों से अपना सवाल पूछ सकते हैं और इसका जवाब व्यूवर्स कमेंट के माध्यम से दे सकते हैं। कंपनी ने YouTube test features and experiments page पर कहा कि शॉर्ट्स क्रिएटर्स के लिए उनकी कम्युनिटी को और भी आसान बनाने के लिए हम एक स्टिकर के साथ प्रयोग कर रहे हैं, जो क्रिएटर्स को अपने दर्शकों से सवाल पूछने की अनुमति देते हैं। भारतीय टीम के स्टार बल्लेबाज विराट कोहली अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 15 साल का समय पूरा कर चुके हैं। कोहली के इस करियर के इस खास मुकाम को हासिल करने की खुशी में सूरत के एक व्यापारी ने उन्हें खास तोहफा देने का फैसला लिया है। सूरत के रहने वाले व्यापारी ने डायमंड एक्सपर्ट उत्पल मिस्त्री का यह बल्ला बनाने का जिम्मेदार दी है। उन्होंने विराट कोहली के लिए खास बल्ला बनवाया है, जिसमें हीरे जड़े हुए हैं। इस बल्ले की कीमत दस लाख रुपए है और इसे बनाने में तीन दिन लगे हैं। ये बल्ला पंद्रह मीटर लंबा और पाँच मीटर चौड़ा है। एक दशमलव शून्य चार कैरेट के डायमंड से सजा यह बल्ला व्यापारी वर्ल्ड कप से पहले कोहली को देना चाहते हैं।
भारतीय सेना और चीनी पीपुल्स लिबरेशन आर्मी ने शुक्रवार को पूर्वी लद्दाख में गतिरोध दूर करने को दौलत बैग ओल्डी और चुशूल क्षेत्रों में मेजर जनरल स्तर की वार्ता की। इसमें भारत का प्रतिनिधित्व मेजर जनरल पी के मिश्रा और मेजर जनरल हरिहरन ने किया। सेना का कहना है कि बातचीत स्पष्ट और व्यवहारिक माहौल में हुई। दोनों पक्षों ने पश्चिमी क्षेत्र में एलएसी के साथ शेष मुद्दों के समाधान पर सकारात्मक, रचनात्मक और गहन चर्चा की। नेतृत्व द्वारा प्रदान किए गए मार्गदर्शन के अनुरूप उन्होंने खुले और दूरदर्शी तरीके से विचारों का आदान प्रदान किया। दूती चंद पर राष्ट्रीय डोपिंग रोधी एजेंसी ने चार साल का बैन लगा दिया है। इस बैन को दूती चंद ने चैलेंज करने का निर्णय किया है। हालांकि इसकी खबर सुनने के बाद वे काफी दुखी हैं। उन्होंने सरकार से भी गुहार लगाई है कि वे उन्हें माफ कर दे। स्टार एथलीट ने कहा है कि वे लंबे समय तक भारतीय एथलीट दल का हिस्सा रही हैं। उनके अब तक किए गए सारे टेस्ट निगेटिव ही रहे हैं। उन्होंने बताया खबर सुनने के बाद वे शौक में थी और दिन भर रोती रही। उन्होंने अपने आप को कमरे में भी बंद कर लिया था। दूती चंद ने अपने आप को बेकसूर भी बताया है। आधार कार्ड आजकल के वक्त में एक जरूरी डॉक्यूमेंट के रूप में उभरा है। ऐसे में आधार जारी करने वाली संस्था भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण समय समय पर इसे अपडेट के लिए सूचना जारी करते रहता है। इसको लेकर यूआईडीएआई ने करोड़ों आधार यूजर्स को अलर्ट करते हुए अपने एक्स हैंडल से ट्वीट करके जानकारी दी है कि वह कभी भी आधार अपडेट करने के लिए ईमेल या व्हाट्सएप के जरिए डॉक्यूमेंट नहीं मांगता है। ऐसे में आधार अपडेट करने के लिए हमेशा माई आधार पोर्टल का इस्तेमाल करें। वहीं ऑफलाइन सुविधा का लाभ उठाने के लिए करीबी आधार सेंटर पर विजिट करें। देश की राजधानी दिल्ली में लोगों की बढ़ती गर्मी से बचाने के लिए दिल्ली डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने एक हीट एक्शन प्लान तैयार किया है। इस हीट एक्शन प्लान को तीन चरणों में बांटा गया है, जिससे समयानुसार प्रोसेस करके लोगों को भीषण गर्मी से बचाया जा सकेगा। डीडीएमए पायलट प्रोजेक्ट योजना के तहत कुछ खास इलाकों में लोगों के घरों को ठंडा रखने के लिए उनके घर की छत को सफेद रंग से भी रंगने की तैयारी में है। हालांकि इस योजना को अमल में लाने के लिए अभी अधिकारियों की नियुक्ति की जानी है। उत्तर प्रदेश सरकार उज्ज्वला योजना के एक दशमलव सात पाँच करोड़ लाभार्थियों को दो निःशुल्क एलपीजी सिलेंडर देने की जगह उनके बैंक खाते में पैसे डालने पर विचार कर रही है। एक सिलेंडर के लिए नौ सौ चौदह दशमलव पाँच शून्य रुपए का भुगतान होगा। पहली किस्त इसी दिवाली खाते में भेजने की योजना है। इसके लिए लाभार्थियों के बैंक अकाउंट को आधार से लिंक कराने की कार्रवाई तेज करने को लेकर कहा गया है। सूत्रों का कहना है कि सिलेंडर के खुदरा औसत मूल्य एक हजार एक सौ चौवालीस रुपए में केंद्र सरकार से मिलने वाली दो सौ तीस रुपए की सब्सिडी व बैंक विनिमय दर को घटाकर करीब नौ सौ चौदह दशमलव पाँच शून्य रुपए भुगतान पर सहमति बनी है। सरकार ने तय किया है कि योजना में लाभार्थियों के केवल आधार लिंक बैंक खातों में ही भुगतान किया जाएगा। बिहार में लगातार डेंगू के मरीज सामने आ रहे हैं। पटना में एक महीने में अट्ठाईस संक्रमित सामने आए हैं। वहीं भागलपुर में एक मरीज की डेंगू के कारण मौत हो चुकी है। ऐसे में स्वास्थ्य विभाग भी इसे लेकर अलर्ट मोड पर है। डेंगू व मलेरिया को लेकर प्रधान सचिव ने अलर्ट रहने का निर्देश दिया है। डेंगू से बचाव के लिए शहर से लेकर प्रखंड तक डेंगू के एक मरीज मिलने पर आसपास के दो सौ घरों में एंटी लार्वा केमिकल का छिड़काव कराने का निर्देश दिया गया है। इसी में प्रधान सचिव ने कहा कि स्थायी जल जमाव वाले जगहों पर एंटी लार्वा केमिकल का छिड़काव किया जाए। इसके लिए स्वास्थ्य विभाग की ओर से एक टीम को लगाया जाए।
भारत के स्टार ग्रैंड मास्टर और प्रगनंदा ने चेस वर्ल्ड कप 2023 के सेमीफाइनल मुकाबले में जगह बना ली है। ऐसा करने वाले वह दूसरे भारतीय बन गए हैं। इससे पहले विश्वनाथन आनंद ऐसा करने में कामयाब हुए थे। बता दें कि प्रगनंदा ने गुरुवार को अपने विरोधी अर्जुन एरिगैसी को पाँच चार से हराया और विश्व कप के सेमीफाइनल में जगह बनाई। प्रगनंदा की जीत के बाद उनकी मां काफी इमोशनल हो गई। उनके आंखों से आंसू भी छलकते नजर आए। सोशल मीडिया पर एक पोस्ट काफी तेजी से वायरल हो रहा है, जिसमें प्रगनंदा की मां उनकी जीत के बाद रोती हुई दिखाई दे रही हैं। सुपरस्टार रजनीकांत की फिल्म जेलर हाल ही में रिलीज हुई है। बॉक्स ऑफिस पर फिल्म ने अलग ही तूफान मचा रखा है। ई टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक जेलर के बाद अब फैंस को रजनीकांत की अगली फिल्म का बेसब्री से इंतजार है। रिपोर्ट्स के माने तो उनकी अगली फिल्म 170 हो सकती है। कहा जा रहा है कि इस फिल्म में थलाइवा के साथ अमिताभ बच्चन को भी कास्ट किया गया है। थलाइवा यानी रजनीकांत की फिल्म में अमिताभ बच्चन की एंट्री फैंस के लिए किसी ट्रीट से कम नहीं है। दोनों की जोड़ी दर्शकों को बेहद पसंद आती है। देश में नशे को लेकर समाज कल्याण एवं सशक्तिकरण मंत्रालय की ओर से एम्स दिल्ली के national drug dependence treatment centre की मदद से किए गए सर्वे में चौंकाने वाले आंकड़े सामने आए हैं। सर्वे में पता चला है कि देश में करीब सैंतीस करोड़ लोग नशे की गिरफ्त में हैं। चौंकाने वाली बात यह है कि इनमें 10 साल के बच्चे से लेकर 75 साल के बुजुर्ग तक शामिल हैं। बता दें कि अमेरिका की आबादी सैंतीस करोड़ से कम है, वहीं सिर्फ शराबियों की संख्या देश में 16 करोड़ है। ये संख्या रूस की आबादी जितनी है। नशेड़ियों में उन्नीस प्रतिशत लोग ऐसे हैं जो रोजाना शराब का सेवन करते हैं। देश की दो दशमलव दो छह करोड़ आबादी यानी कुल जनसंख्या के दो दशमलव एक प्रतिशत लोग अफीम, डोडा, हीरोइन, स्मैक और ब्राउन शुगर जैसा नशा करते हैं। मशहूर अभिनेता रजनीकांत ने शनिवार सुबह लखनऊ के राजभवन में उत्तर प्रदेश की राज्यपाल आनंदीबेन पटेल से मुलाकात की। मशहूर अभिनेता रजनीकांत की जेलर लखनऊ में दिखाई जाएगी। कार्यक्रम से पहले तमिल सुपरस्टार ने अपनी अयोध्या यात्रा की पुष्टि की। रजनी रजनीकांत अपनी नवीनतम फिल्म जेलर की रिलीज के बाद आध्यात्मिक प्रवास पर हैं। हिमालय और झारखंड में रांची में रजरप्पा मंदिर का दौरा करने के बाद सुपरस्टार पवित्र शहर अयोध्या का दौरा करेंगे। हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है सचिन सिंह, मोहम्मद सकीर हुसैन, जितेंद्र ठाकुर, नौशद अंसारी, जमशेर आलम, अर्जुन राम, अनवर करीम खान, नन्नू कोलू कुमार। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके क्षेत्र का फेमस मिठाई कौन सा है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।